दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपसे बात करने चला हूं मैं एक और लोकसभा सीट। आपको बता दें कि लगातार आपसे मैं पिछले वीडियोस में चर्चा में हूं कि कांग्रेस के कैंडिडेट कौन होंगे और कांग्रेस की सीईसी की बैठक में किस नाम पर कौन सी लोकसभा के लिए मोहर लगेगी। पिछले वीडियोस के अंदर मैं आपसे सात लोकसभा सीटों का जिक्र कर चुका हूं। आपसे मैंने सिरसा की बात की, आपसे मैंने हिसार की बात की, आपसे मैंने भिवानी की बात की, रोहतक की बात की, फरीदाबाद की, गुरुग्राम की बात की। अब इस वीडियो में मैं आपसे चर्चा करूंगा अंबाला लोकसभा को लेकर। Ambala Lok Sabha seat, Ambala Lok Sabha seat एक ऐसी लोकसभा सीट है जो राष्ट्रीय राजमार्ग पर तो है, राजधानी के नज़दीक है, इसके साथ साथ ये भी दो प्रदेशों को राजनीतिक रूप से प्रभावित करती है और वहाँ की राजनीति का असर यहाँ तक आता है। एक पंजाब और दूसरा पश्चिम उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। जहाँ यमुनानगर जिला अंबाला लोकसभा में आता है तो वो प्रभावित करता है वेस्टर्न यूपी की राजनीति से, तो फिर दूसरी तरफ उसके साथ साथ पंजाब साथ में लगता है। और इस अंबाला लोकसभा सीट के लिए इंडिया गठबंधन में लोग कहते हैं, राजनीतिक लोग कहा करते हैं कि केजरीवाल की पार्टी आम आदमी पार्टी अंबाला को अपने लिए चाहती थी, लेकिन अंबाला लोकसभा पर जो अंतोगत्वा फैसला हुआ ये हुआ कि अंबाला लोकसभा पर अब कांग्रेस लड़ेगी। दस लोकसभा सीटें जो haryana की हैं, जो गठबंधन के तहत इंडिया गठबंधन में कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के लिए छोड़ी, वो एक लोकसभा सीट है मात्र कुरुक्षेत्र, जहां पर सुशील गुप्ता जो आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो चुनाव लड़ रहे हैं। और अब बात चल रही है अंबाला लोकसभा की, मैं आपसे बात में कर रहा हूं। अंबाला लोकसभा के लिए भारतीय जनता पार्टी अपना प्रत्याशी पहली सूची में तय कर चुकी है। रतनलाल कटारिया जी यहां से सांसद थे 2014 और 2019 में। दोनों चुनावों में उन्होंने चुनाव हराया था kumariselja को। और अब 2024 के चुनाव के लिए जो कांग्रेस से कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी ने जो नाम भेजे पैनल में, वो जो दो नाम गए, उन दो नामों में नाम है kumariselja का और दूसरा नाम है वरुण चौधरी का। वरुण चौधरी जो आजकल मुलाना के एमएलए हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के बहुत नज़दीक हैं, कांग्रेस के निवर्तमान या पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे थे उनके पिता फूलचंद मुलाना, haryana के शिक्षा मंत्री भी रहे थे, उनके बेटे हैं वरुण मुलाना, वरुण चौधरी। और वरुण चौधरी इस समय भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की टीम का बहुत बड़ा पार्ट है और उनके एरिया में हुड्डा साहब एक रैली भी कर कर आए थे पिछले दिनों में ही।
kumariselja का नाम अगर कांग्रेस के जो राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं, और मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में चर्चा भी की थी कि kumariselja का नाम सिरसा लोकसभा के लिए बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है और सिरसा लोकसभा के लिए kumariselja का नाम लगभग लगभग तय है। उस स्थिति में आप मान लें तो अगर क्योंकि दो ही नाम गए हुए हैं, हालाँकि नाम भाई प्रदीप नरवाल का भी चलता रहा कई बार। आप पूछेंगे प्रदीप नरवाल तो जो कांग्रेस की राजनीति के बारे में बात करते हो तो जानते होंगे कि एनएसयूआई भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन जो कांग्रेस की छात्र विंग है उससे जुड़े हुए हैं। rahulgandhi की जो भारत जोड़ो यात्रा चली थी उसमें साथ चला करते थे, लेकिन उनका नाम कोई बहुत बड़ा, इतना बड़ा नाम नहीं है कि जिस पर उनको लोकसभा के लिए एकदम से उतार दिया जाए, और वो भी उस दौर में जब कांग्रेस के लिए एक-एक सीट पर संघर्ष करना होगा। कांग्रेस को खुद को अगर प्रूव करना है तो उसको सीट जीतने के लिए और फिर सीटों पर टक्कर के लिए, ताकि मजबूती के चुनाव का मैसेज जाए, वो संघर्ष होगा। जो मैंने आपको नाम बताया कि कांग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी ने दो नाम भेजे थे, kumariselja और वरुण चौधरी, वरुण मुलाना, फूलचंद मुलाना जी के बेटे, दलित राजनीति का एक अपने आप में एक उभरता हुआ युवा चेहरा, हुड्डा साहब के वो नज़दीक हैं। अंबाला की राजनीति में आप कुछ यूँ समझें कि अंबाला के साथ में पंचकुला, अंबाला के साथ में यमुनानगर, इन जिलों की सीटें अंबाला लोकसभा में आती हैं। छछरौली है, जगाधरी है, यमुनानगर है, इसके साथ साथ अंबाला, पंचकुला, अंबाला सिटी, ये तमाम सीटें दो चेहरे अंबाला की राजनीति को और प्रभावित करते हैं, डिस्ट्रिक्ट अंबाला की राजनीति को। और वो हैं पिता पुत्र हैं, पिता पुत्री हैं जो कभी कांग्रेस में थे, कांग्रेस से वो आम आदमी पार्टी में गए और आम आदमी पार्टी से वापस कांग्रेस में आ गए। आप समझ रहे होंगे मैं बात आपसे कर रहा हूँ चित्रा सरवारा की और उनके पिता चौधरी निर्मल सिंह की, या चौधरी निर्मल सिंह की और उनकी बेटी चित्रा सरवारा की, आप कैसे भी मान लें। आज सामाजिक नीति से भी हमारा जो देश है इतना आगे बढ़ चुका है कि बेटियाँ पिता की पहचान है तो पिता की पहचान बेटी से होती है। अंबाला की राजनीति में चित्रा सरवारा ने खुद को भी कई बार प्रमाणित किया, पिछला चुनाव भी लड़ी थी वो, और चौधरी निर्मल सिंह भी चुनाव लड़े थे, दोनों पिता पुत्री आज़ाद चुनाव लड़े थे। 2019 के चुनाव में, मैं आपसे दो मिनट के लिए बात बता दूं वरुण, निर्मल चौधरी जी के बारे में, 2019 के चुनाव में कांग्रेस के कैंडिडेट थे निर्मल सिंह चौधरी कुरुक्षेत्र लोकसभा से, ठीक ठाक वोट ली थी, चुनाव हार गए थे नायब सिंह सैनी से। उस चुनाव के बाद में जब 2019 का विधानसभा चुनाव आया तो निर्मल सिंह चौधरी और उन्होंने अपनी बेटी चित्रा सरवारा दोनों के लिए टिकट मांगा। कांग्रेस उनको बताते हैं एक टिकट देने के लिए तैयार थी। kumariselja से निर्मल सिंह जी की बनती नहीं थी, बिगड़ाव था आपस में, उस सब के चलते हुए बात बनी नहीं और उनको दोनों टिकटें मिली नहीं।
एक टिकट वो लेना नहीं चाह रहे थे, इसलिए पिता पुत्री दोनों आज़ाद चुनाव लड़े और दोनों आज़ाद चुनाव लड़ते हुए दोनों सेकंड नंबर पर रहे और दोनों ने पचास पचास हजार के आसपास वोट ली। यानी कि अंबाला लोकसभा की दो महत्वपूर्ण विधानसभा सीटें, अंबाला सिटी और अंबाला कैंट, इन दोनों पर पिता पुत्री ने अपना परचम खूब लहराया। चुनाव तो हारे, लेकिन दोनों स्थानों पर पचास पचास हजार के आसपास दोनों को वोट मिले। वो दोनों पिता पुत्री वापस आ चुके हैं और उनका हुड्डा साहब के साथ जो खूब बढ़िया उनकी बनती है। हालांकि निर्मल सिंह की एंट्री तो सीधे ऊपर से की थी ताकि कोई गड़बड़ ना रह जाए, लेकिन हुड्डा साहब के साथ उनके संपर्क हैं, इसमें कोई दो राय है नहीं। अगर वरुण मुलाना कैंडिडेट होते हैं तो वरुण मुलाना भूपेंद्र सिंह हुड्डा की पसंद है, आप इसे मान लीजिए। और कोई नाम वहां पर दिखाई दे नहीं रहा। अगर kumariselja सिरसा लड़ रही हैं तो फिर अंबाला के लिए ये सीट खाली है। अगर kumariselja वहां नहीं लड़ती तो फिर सोचा जा सकता है, लेकिन जो राजनीतिक लोग बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि kumariselja ने अपना मन अंबाला सिरसा के लिए बना लिया है, इसलिए अंबाला की सीट वरुण चौधरी के नाम हो सकती है। कई फैक्टर हैं जिन फैक्टर्स के हिसाब से, क्योंकि वो फूलचंद मुलाना के बेटे हैं, फूलचंद मुलाना खुद haryana congress के अध्यक्ष रहे हैं, कई बार विधायक रहे हैं, बड़ा नाम है। वरुण मुलाना सबसे छोटी सी उम्र के अंदर विधायक बन गए। इसके साथ साथ वो हुड्डा साहब के क्लोज हैं, हुड्डा साहब के साथ उनकी पटती बढ़िया पटरी बैठती है। अंबाला का सिस्टम उनके नज़दीक रास आता है। तीन विधानसभा क्षेत्रों पर सीधे सीधे पकड़ वैसे ही बन जाती है, बाकियों पर आगे चलेंगे। इस लिहाज से वरुण मुलाना एक बेहतर कैंडिडेट भी हो सकते हैं। और आप मानकर चलें कि वरुण मुलाना के नाम पर कांग्रेस में, वरुण चौधरी के नाम पर अंबाला बतौर कैंडिडेट अंबाला लोकसभा उनके नाम पर सीसी मोहर लगा सकती है। अंबाला का रण कैसा होगा? क्या बंतो कटारिया जी को कोई सहानुभूति लहर मिलेगी रतन लाल कटारिया की? क्या haryana के अंदर जिस प्रकार गब्बर नाराज चल रहे हैं अपनी पार्टी से, अनिल विज, जिक्र करना जरूरी है उनका, क्या उनकी नाराजगी चुनाव में बीजेपी को कहीं भारी तो नहीं पड़ेगी? और सबसे महत्वपूर्ण सवाल कि haryana की 10 लोकसभा सीटों पर अब की बार यानी कि 2024 में सिनेरियो क्या रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।